हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Notification चैनल पे। Central Selection Board of Constable ने जो Prohibition department में Constable पोस्ट के लिए जो recruitment नोटिस जारी किया था, आज उसके लिए लिंक एक्टिवेट कर दिया है। आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, वहाँ पे क्लिक करके आप जल्दी से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखते हैं कैसे फॉर्म फिलअप करना है। हेलो दोस्तों, दोस्तों लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पेज कुछ इस प्रकार खुल जाएगा। यहाँ पे आपको Prohibition department पे क्लिक करना है। Prohibition department के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं online एप्लीकेशन के लिए जो लिंक दिया हुआ है, क्लिक here. क्लिक here पे आप जब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेज कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा, जिसके राइट साइड में है कैंडिडेट कॉर्नर, जहाँ पे आपको Advertisement नोटिस आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फुल Notification वीडियो देखने के लिए आप आइकॉन बटन पे क्लिक करके मेरा प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे लेफ्ट साइड में रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दिया हुआ है। स्टेप वन है आपका रजिस्ट्रेशन, स्टेप टू है फिल एप्लीकेशन फॉर्म, स्टेप थ्री है व्यू एप्लीकेशन स्टेटस। तो दोस्तों, हम देखते हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे उसके बाद पेज कुछ इस प्रकार खुल जाएगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जिसको आप व्यू कर सकते हैं आइदर हिंदी और इंग्लिश में। तो हम यहाँ पे हिंदी का सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ लें। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि एक मोबाइल नंबर से मात्र एक आवेदन भरा जा सकता है। यदि आप विभिन्न मोबाइल नंबर से दो या दो से अधिक आवेदन करते हैं तो आपके सभी आवेदन अस्वीकार कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, ऐसा नहीं करना है। एक मोबाइल नंबर से और एक ईमेल आईडी से एक ही एप्लीकेशन फॉर्म भरनी है, ज़्यादा नहीं भरना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा भरेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप दूसरे स्टेट से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको एप्लीकेशन फ़ी छः सौ पचहत्तर रुपया देने पड़ेंगे। और Bihar से अगर आप हैं तो जनरल और ओबीसी के लिए छः सौ पचहत्तर रुपया, इसके अलावे सारे फीमेल कैंडिडेट्स और एससी एसटी के लिए एक सौ अस्सी रुपये का एप्लीकेशन फ़ी देना होगा। दोस्तों, उसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने पेज कुछ इस प्रकार से खुल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आप फुल नेम भर लीजिए। फुल नेम जो होगा वो आपका टेंथ सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, कोई भी चेंजेस मत करिएगा यहाँ पे। उसके बाद फिर नेशनलिटी सेलेक्ट करना है। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद फिर आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस डाल देना है। मैं आपको यहाँ पे एक डेमो वीडियो दिखाता हूँ कि कैसे फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना नाम भर दिए जो आपके टेंथ सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग है। फिर उसके बाद आप अपना नेशनलिटी सेलेक्ट कर लिए, फिर आपने मोबाइल नंबर इंटर किया, ईमेल आईडी इंटर किया। फिर आप दोस्तों यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि यदि आपकी डोमिसाइल कहाँ की है।
आप अगर बिहार से हैं तो डोमिसाइल में एस क्लिक करें, अन्यथा नो क्लिक करें। दोस्तों यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि अगर आप बिहार से नहीं हैं तो आपको जनरल ट्रीट किया जाएगा, आपको कोई प्रकार की रिलैक्सेशन नहीं दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद फिर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। अकॉर्डिंग टू आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, आप टेंथ सर्टिफिकेट में जो डाले हैं वही वही डालिएगा। उसके बाद अगर आप पीडब्ल्यूडी हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है प्रोसीड पे। प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। पेज खुलने के बाद आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे रीवेरीफाई कर लीजिए कि आपका जो नाम डाला हुआ है वो सही है। अगर गलत है तो आप यहाँ पे एडिट का एडिट पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा फॉर्म भरते हैं, कैप्चा डाल लेते हैं, कैप्चा जो भी है। उसके बाद आप मेक पेमेंट पे क्लिक करिए। मेक पेमेंट पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ heavy verified details then okay कर देना है। आपने वेरीफाई कर लिया है। ओके करते ही आपको पेमेंट गेटवे पे ये लेके चला जाएगा। यहाँ से आपको पेमेंट गेटवे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो यूपीआई पे पेमेंट करिए, क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे किस प्रकार से करना है, आपको V P U P I D डाल के करना है या क्यू आर कोड डाल के करना है, आप दोनों में से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि अगर आप यहाँ पे वी पी एस सेलेक्ट करते हैं तो आपको अपना यू पी आई यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा, नहीं तो आप यहाँ पे क्यू आर कोड सेलेक्ट कर सकते हैं। क्यू आर कोड सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने ये क्यू आर कोड आ गया, जिसकी वैलिडिटी तीन मिनट है। इसको आप स्कैन करके आप पे कर सकते हैं। तो थैंक यू गाइस इस वीडियो को देखने के लिए। Do likes, do subscribe, subscribe notification, be notified. Thank you guys.